Hello friend, popular TV serial Jhanak के आगे आने वाले एपिसोड में अब आप देखेंगे कि बेहोशी की हालत में झनक ने पुकारा अनिरुद्ध का नाम तो वहीं झनक की प्रेगनेंसी का सच जान अनिरुद्ध ने लिया बड़ा फैसला, दिया अपने बच्चे को नाम। जी हाँ दोस्तों, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अचानक से झनक अपने कमरे में बेहोश हो जाएगी और उसके सर पर चोट भी लग जाएगी तो वहीं आदित्य झनक को तुरंत ही हॉस्पिटल में एडमिट करवा देगा, जहां डॉक्टर झनक का चेकअप करने के बाद ये बड़ा खुलासा कर देंगे कि झनक प्रेग्नेंट हैं। तो वहीं आर्शी और सृष्टि दोनों ही अनिरुद्ध के साथ हॉस्पिटल आ जाएंगी, जहां झनक की प्रेगनेंसी की खबर लगते ही अर्शी कहेगी कि मैंने तो पहले ही कहा था इस झनक का कैरेक्टर ही खराब है। तो वहीं सृष्टि आग में घी डालने का काम करेगी और कहेगी कि अरे झनक को ये टैलेंट भी उसकी माँ उर्वशी से ही तो मिला है विरासत में, वो भी शादी से पहले बिन ब्याही माँ बन गई थी, जिसके बच्चे का पिता के बारे में आज तक किसी को नहीं पता चल पाया है। वही हाल इस जनक का है, कामयाब होने के लिए पता नहीं इसने किस किस के साथ रातें गुजारी होंगी। अब बेचारी को खुद भी नहीं पता होगा कि आखिर इसके बच्चे का बाप कौन है। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहां अनिरुद्ध के सामने झनक के कैरेक्टर की धज्जियां उड़ाने में अर्शी और सृष्टि कोई कसर नहीं छोड़ने वाली हैं। वो दोनों बार बार झनक और उसकी माँ उर्वशी को भला बुरा और घटिया आरोप लगाती ही जाएंगी। तो वहीं दूसरी तरफ झनक बेहोशी की हालत में सिर्फ और सिर्फ अनिरुद्ध का ही नाम पुकार रही होगी, जहां झनक की हालत अनिरुद्ध से बर्दाश्त नहीं हो पाएगी और वो चिल्लाते हुए अर्शी और सृष्टि से कहेगा कि चुप हो जाइए आप दोनों, आप लोगों आप लोग यही जानना चाहती हैं ना कि झनक के पेट में जो बच्चा पल रहा है उसका बाप कौन है, तो वो मैं आपको बताता हूँ। वेल, अब शो के अपकमिंग ट्रैक में अब आप देखेंगे कि जहाँ अनिरुद्ध कह देगा कि मैं ही हूँ उस बच्चे का बाप, वो मेरा ही बच्चा है, मैं ये सब और नहीं छुपा सकता, मैं झनक से प्यार करता हूँ। जब कश्मीर में हम दोनों जब अकेले रह गए थे तब मैं बहुत ज़्यादा बीमार पड़ गया था और उसी दौरान मैं झनक के बेहद ही करीब चला गया था। जहां अनिरुद्ध के खुलासे से अर्शी और सृष्टि दोनों के उड़ जाएंगे होश। तो वहीं दोस्तों अनिरुद्ध सबके सामने जाहिर करेगा अपनी फीलिंग्स और देगा अपने बच्चे को नाम और कहानी में आएगा ज़बरदस्त मोड़। तो आप सब और अपडेट जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।